Hello guys, welcome back to my YouTube channel KS Gaming. My name is Karan और आज हम दोबारा से खेलने जा रहे हैं minecraft. सो गाइस, जैसा आप लोग देख सकते हो मैं हूं फिलहाल अपने क्रिएटिव वर्ल्ड में, ठीक है। और आपको पता ही भाई हम अपने क्रिएटिव वर्ल्ड में आके क्या करते हैं, बनाते हैं मॉडर्न और woodenhouse के ट्यूटोरियल्स, ठीक है। तो जैसा आप लोग देख सकते हो मेरे सामने एक ये woodenhouse है, ठीक है, जो कि, अ, मैंने अप्रॉक्स एक साल पहले बनाया होगा इसकी वीडियो, ठीक है। तो भाई उस वीडियो पे बहुत से बंदों ने कमेंट करा था कि भाई इस घर का ना एक इंटीरियर वाली वीडियो भी लेके आओ। तो गाइज आज हम वही बनाने जा रहे हैं। तो बिना देरी करे जल्दी से इसकी इंटीरियर की वीडियो शूट करते हैं और आपको दिखाते हैं कि भाई अंदर से कैसा लग रहा है, ठीक है। तो भाई एक ये woodenhouse है, ठीक है। तो सबसे पहले ये देख सकते हो भाई ये डार्क ओक की लीफ है और जब मैंने उस वीडियो में इंटीरियर शो करा होगा तो ये मैंने ब-, अ, दिखाई नहीं बनाते हुए, ठीक है। तो ये डार्क ओक की लीफ है भाई, इसको घर के साथ साथ चिपका चिपका के लगा देना, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी यहाँ पे स्टोन वगैरह, ठीक है। घर के अंदर चलते हैं, ठीक है। तो घर भाई आपको कुछ ऐसा खाली दिखेगा अंदर से। तो बिना देरी करे जल्दी से स्टार्ट करते हैं क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी, फिर आपको भी मज़ा नहीं आएगा, ठीक है। तो भाई ये जगह है जो, ठीक है, ये वाली स्टेयर यहाँ से एक दो तीन चार की हमें हाइट आगे लेके आनी है। फिर यहाँ से वन टू थ्री फोर, बस एक जगह छोड़ देनी है और इसको पूरी एक वॉल में कंप्लीट कर देना है। ये वाली स्टेयर से एक ब्लॉक आगे बचना चाहिए, ठीक है। फिर यहाँ से one two three four five six seven eight, eight और नाइन, ठीक है। अब ये जो वॉल है इसको पूरा कंप्लीट कर देंगे, ठीक है, अच्छे से। तो यहाँ से भी हम इसको पूरा अच्छे से कंप्लीट कर देंगे और एक पिलर हमें यहाँ पे बनाना है। ये एक मतलब थोड़ा सा घर का जो लुक है उसको अच्छा दे देगा, बाकी इसका कोई वैसे काम नहीं है, ठीक है। उसके बाद हमने क्या करना है, यहाँ से वन टू थ्री फोर यहाँ पे हमारे डोर आएंगे, ठीक है। और यहाँ से जो अपनी जगह है, मतलब जगह कह रहा हूँ, यहाँ से अपनी एक बॉल और आएगी, ठीक है, यहाँ से ऐसे, और हम, अ, दो दरवाज़ों की जगह छोड़ देंगे, ठीक है। बाकी अपने पास यहाँ पे लाइट का ऑप्शन है, अ, लाइट का ऑप्शन क्या कह रहा है, लाइट है, तो हम यहाँ पे लालटेन लगा देते हैं फिलहाल टेम्परेरी के लिए, मतलब टेम्परेरी नहीं, ये यहाँ पे आएगी आएगी, ठीक है। तो ऐसा करते हैं कि एक काम हम पहले कर लेते हैं जो कि बहुत ज़्यादा ईजी है, उसको आप बहुत ही ईजिली बना सकते हो, ठीक है। सबसे पहले एक दो तीन, ठीक है, चार पाँच छः सात, ठीक है, और आठ नौ दस ग्यारह। अब इसके अंदर हम भर देंगे बैम्बू। भाई ये फ्लावर पॉट है, ठीक है, ये आपको इजीली इन्वेंट्री में मिल जाएगा। और उसके ऊपर, उसके अंदर हम लगा देंगे ये बैम्बू, ठीक है। और उसके बाद हमारे पास यहाँ पे डार्क ओक की लीफ होगी और डार्क ओक की लीफ हम ऐसे करके लगा देंगे, ठीक है, इधर भी। और यहाँ पे चार जगह हमने बना रखी है, तो यहाँ पे भी हम डार्क ओक की लीफ से इसको ऊपर तक भर देंगे, ठीक। बाकी अपने पास यहाँ पे डोर है तो हम डोर भी लगा देंगे अंदर की साइड से, ठीक है। तो जैसे हम यहाँ आएंगे तो इसको अंदर की साइड से लगाना है, इसके तो हम अंदर जा नहीं सकते, तो इसको ऐसे ही लगा दो बाहर की साइड से, ठीक है।
तो फिलहाल मैंने इतना काम कंप्लीट कर दिया और आपको दिखा दिया है, ठीक है। और अभी हम नीचे का काम कंप्लीट करेंगे अच्छे से। तो ऐसा करते हैं, सबसे पहले हम अपना जो बेडरूम है उसको कंप्लीट कर लेते हैं, ठीक। तो बेडरूम कंप्लीट करने से पहले हमें क्या करना है, यहाँ पर हम पहले सारा सामान रख लेंगे अपने पास। हमें वूल की ज़रूरत पड़ेगी, एक बेड, ठीक है। और अपने पास यहाँ पर वूल बुक शेल्फ है, अपने पास कारपेट भी है, और अपने को चाहिए होगी एक एंड्रॉयड और दो चेस्ट और एक पेंटिंग, ठीक है। पेंटिंग हम यहाँ पे लगाएंगे। सबसे पहले ऐसा करते हैं कि दो वूल लगाएंगे ऐसे, और दोनों तरफ हम बुक शेल्फ, फिर दो बेड, फिर कारपेट लगा देंगे, ठीक है। और यहाँ पर लगा देंगे हम ऐसे दो चेस्ट। फिर जो ये एंड्रॉयड है ना, हम इसको ऐसे करके लगाएंगे। तो भाई देखो ये स्टेयर है, स्टेयर पे अगर आप यहाँ पर क्लिक करोगे, ठीक है, मतलब अगर कहीं सोचो नीचे से क्लिक कर तो नीचे लग जाएगी, मतलब ऊपर की साइड ही क्लिक करना, इससे बेकार ना लगे, मतलब नीचे को फेस करके ना लगे, बस वो कह रहा हूँ मैं। वो देखो कभी कभी ऐसे करके, ठीक है। तो ऐसा लग रहा है ना कि इधर से और इधर से कनेक्ट है और बीच में से एक ट्यूबलाइट जैसा वो बन गया, ठीक है। बाकी इतनी लाइट आई थिंक बहुत है, बट हमें कौन सा यहाँ बिजली का बिल भरना है। तो हम एक दो तीन चार, ठीक है, इससे यार थोड़ा सा लुक अच्छा बन जाएगा और कुछ नहीं है। बाकी एक पेंटिंग लगा देंगे, ठीक है, ऐसे करके। तो भाई अपना जो बेडरूम है वो काम, मतलब बेडरूम का जो काम है वो अच्छे से कंप्लीट हो चुका है। अब करते हैं नीचे का काम कंप्लीट, ठीक। तो हम यहाँ पे आ गए हैं। यहाँ पे हमने क्या करना है, एक दो बुक शेल्फ रखने हैं और यहाँ से हम चेस्ट ले लेंगे, एक दो चेस्ट इधर, एक दो चेस्ट इधर, ठीक है। और इसके बाद हम थोड़ा बहुत यहाँ से सामान खाली करके अपने को चाहिए होंगी सैप्रूज की स्टेयर्स और सैप्रूज का स्लैब। तो यहाँ से डाउन फेसिंग में स्टेयर लगानी है, इधर भी और इधर भी, ठीक है। और यहाँ से हम ऊपर ऊपर ये लगा देंगे अपनी स्लैब, ओके। तो और क्या करेंगे, एक ब्लॉक इधर और एक ब्लॉक इधर, और यहाँ से हम एक पेंटिंग लगा देंगे, ठीक है। एक पेंटिंग यहाँ पर, एक पेंटिंग यहाँ पर, मतलब सेम सेम लगाएंगे ना, जिससे थोड़ी सी मतलब अच्छी भी लगे देखने में। इधर ही चेंज कर देते हैं, हाँ ऐसा करके लगा लो। बाकी आई थिंक जो दूसरा वाला हाउस होगा उसमें थोड़ी सी चेंज होगी, ठीक है, तो उसका थोड़ा ध्यान रखना बस। बाकी अपनी मर्जी से लगाओ यार, क्या दिक्कत है। बस आपको एक इंटीरियर की वीडियो दिखा लानी देनी थी, वो मैंने बना दी है, ठीक है। और यहाँ पे हम पूरा कारपेट लगा देंगे जिसे देखने में अच्छा लगेगा। और यहाँ पे भी थोड़ा हम लाइट दे देंगे। अपने पास यहाँ पे एक लालटेन है, यहाँ पे इतना ज़रूरत नहीं है लाइट की, तो हम बस ज़्यादा नहीं देंगे।
थोड़ी थोड़ी दे देंगे बस ऐसे करके, ठीक है। तो यहाँ का काम अपना पूरा कंप्लीट हो चुका है। अब चलते हैं घर के और अंदर की साइड, ठीक है। तो भाई ये एक छोटा सा ऐसा रूम है, तो यहाँ पे हम किचन भी बनाएंगे और अपना एन्चेंटिंग के लिए एक टेबल भी रखेंगे, बुक शेल्फ भी हमें रखना है यहाँ पर, और इसी के साथ अपने पास यहाँ पे फर्नेस भी है, फर्नेस के साथ एक एनविल भी, ठीक है। और उसके साथ हम कारपेट भी लगा देते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास यहाँ पे एनविल है, एक एनविल यहाँ पे रखेंगे, उसके साथ दो बुक शेल्फ, उसके साथ अपना ये क्या बोलते हैं एन्चेंटिंग टेबल और एक बुक शेल्फ यहाँ पे, ठीक है। और एक चीज़ और हमें चाहिए होगी, वो है अपना क्राफ्टिंग टेबल। क्राफ्टिंग टेबल हम यहाँ पे पुट करेंगे और यहाँ पे अपने पास फर्नेस भी आ चुके हैं, ठीक है। और यहाँ से हम एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, ये आ चुके हैं अपने कारपेट, ठीक है। कारपेट आप अपनी मर्जी से भी लगा लेना, वाइट लगाने हो तो वाइट लगा लेना, अगर कलरफुल लगाने हो तो आप कलरफुल भी लगा सकते हो, ठीक है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। और यहाँ पर एक पेंटिंग लगा देंगे हम छोटी सी, जो कि देखने में अच्छी लगी। अरे छोटे वाले, छोटे वाली लगानी है भैया, छोटे वाली ऐसे, हाँ ठीक है। अब चलते हैं भाई अपना एक जो लास्ट रूम बचा है वहाँ पे भी थोड़ी बहुत पहले लाइट दे देते हैं, दो लालटेन लगा देंगे, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे हमने एक तो अपना बनाना है छोटा सा स्टोरेज, ठीक है। और यहाँ पे हम रखेंगे ये क्या बोलते हैं इनको, सबसे पहले तो अपना आ जाता है लूम, ठीक है। लूम के साथ हम रख देंगे स्टोन कटर, स्टोन कटर के साथ रख देंगे हम स्मिथिंग टेबल, स्मिथिंग टेबल के साथ रख देंगे हम अपना ग्रिड स्टोन, शायद नाम सही लिया हो। अभी ये दीवार पे भी चिपक जाता है, पर हमें दीवार पे नहीं चिपकाना है, इसे नीचे चिपकाना है, ठीक है। चलो तो भाई देखो यहाँ का काम भी हमने कंप्लीट कर दिया है, नहीं है यहाँ पे भी हम कारपेट लगा देंगे अच्छे लुक के लिए, ठीक है। और यहाँ से अपना डोर बंद कर दो और यहाँ पे दे दो एक लाइट, ठीक है। और इसी के साथ भाई अपना जो काम है वो पूरा कंप्लीट होता है अंदर का, ठीक है। यहाँ पे एक चेस्ट रख दो जहाँ पे हम अपना खजाना वगैरह छुपा सके, किसी को पता नहीं लगेगा। <laughs> लग तो जाएगा वैसे, ठीक है। तो इंटीरियर अपना अंदर का पूरा कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हो ये बेडरूम है भाई, ये एंड रोड है, ठीक है। ये आपको एंड पे मिलेगी, एंड में मतलब जो एंड सिटी होती है वहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ का काम कंप्लीट हो गया। नीचे की इंटीरियर भी मैंने आपको अच्छे से बता दिया, ठीक है। अपनी किचन का, हाँ किचन ही कह सकते हो उसे, छोटा सा, और पढ़ने की जगह, बाकी छोटा सा स्टोरेज और अपना सामान वगैरह बनाने की जगह, और एक ये छोटा सा स्टोरेज, ठीक है। तो इंटीरियर तो भाई मैंने आपको अच्छे से बता दिया। अब छोटा सा काम और है, वो घर के बाहर चल के दिखाता हूँ आपको, ठीक है।
सो गाइस आ चुके हैं हम छत पे और आपको ये बुलबुले से उड़ते उड़ते हुए दिख रहे होंगे। ये मैंने नाइट विजन का इस्तेमाल करा है क्योंकि यार मैं बार बार अब दिन रात दिन रात करूँगा वो थोड़ा अजीब सा हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम बनाएंगे थोड़ा बैठने के लिए जगह, ठीक है। तो हम यहाँ पे स्टेयर ले लेते हैं, डार्क ओक के फेंस और अपना प्रेशर प्लेट, ठीक है। और इसी के साथ अपने पास यहाँ पर अपनी लालटेन तो है, ठीक है। वैसे लालटेन ही बोलते होंगे यार इसे, बोलते होंगे क्या बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ से one two three four five six seven eight, ठीक है, एट हमने ये लगाने हैं और one two three and four इसके साथ से, ठीक है। और इसके ऊपर हम लगा देंगे प्रेशर प्लेट ऐसे करके, जिससे थोड़ा सा ऐसा लगे कि हाँ बैठने की जगह है, जो कि बहुत ज़्यादा कूल दिखने वाली है, ठीक है। और यहाँ पे भी एक एक फेंस हम लगा देंगे और ऊपर प्रेशर प्लेट। और उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो ये जगह है ना, इसके ऊपर भी हम डार्क ओक से, भाई आपकी मर्जी, अगर आप कोई दूसरे फैन से भी यहाँ बनाना चाहते हो तो आप बना सकते हो, ठीक है। और इसके नीचे लगा देंगे हम लालटेन। और दूसरी साइड भी हम यही काम करने वाले हैं, वन टू एंड थ्री, ठीक है। और इधर भी हम लगा देंगे लाइट ऐसे करके, ठीक। और ये हो चुका है भाई अपने घर का सारा काम कंप्लीट, इंटीरियर भी कंप्लीट हो चुका है और जो बाहर का थोड़ा बहुत बैठने का एरिया था वो भी अच्छे से कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। बाकी आपको एक छोटा सा साइड लुक दे दूं, और उस वीडियो को भी मैंने पूरा आपको बता रखा है कि भाई कैसे बनाना है। अगर आप लोगों ने नहीं देखी है तो प्लीज़ जाके ज़रूर देखें, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो गाइज़ ये था भाई इसका घर का छोटा सा इंटीरियर का ट्यूटोरियल। I hope आपको पसंद आया होगा। भाई पसंद आया तो लाइक करना, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को हिट करना मत भूलना। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then good bye and always like share subscribe and comment. Bye.